ये lace बनाने के लिए सबसे पहले wrong side of the fabric पे थ्रेड अटैच करेंगे और बेसलाइन बनाएंगे चेन टू सिंगल Crochet से। सपोज ये थ्रेड यहाँ पर अटैच किया आपने तो इस तरह से चेन टू बनाना है, वन टू, और फैब्रिक में सिंगल Crochet बनाते हुए इसे अटैच कर देना है। जैसे ही आपकी बेसलाइन कंप्लीट हो जाती है तो चेन सिक्स बनाएंगे और टर्न करेंगे। चेन सिक्स बना के इस तरह से टर्न करेंगे। अब ट्रेबल Crochet बनाना है। टू टाइम इस तरह से रैप करेंगे, वन स्पेस को स्किप करेंगे, नेक्स्ट स्पेस में जाकर ट्रेबल Crochet बनाएंगे। टू टू लूप्स में से निकालते हुए ट्रेबल Crochet बनाते हैं इस तरह से। ट्रेबल Crochet बनाने के बाद इस तरह से जो लटकन है इसे हुक में इस तरह से रखेंगे और रैप करते हुए निकालेंगे इसमें से, और ये दोनों लूप में से निकाल देंगे और इसे इस तरह से साइड में करते हुए फिर से चेन सिक्स बनाएंगे। और एक स्पेस को स्किप करेंगे, नेक्स्ट स्पेस में सिंगल Crochet बनाते हुए इसे अटैच कर देंगे। अब सेम कंटिन्यू करेंगे हम, चेन सिक्स ट्रेबल Crochet और एक लटकन लगाते जाएंगे। तो फिर से चेन सिक्स ट्रेबल Crochet बनाने के लिए टू टाइम रैप करेंगे, वन स्पेस को स्किप करेंगे, नेक्स्ट स्पेस में ट्रेबल Crochet बनाएंगे। टू टू लूप्स में से निकालते हुए इसे पुल करते जाएंगे। ट्रेबल Crochet बनाने के बाद हुक में इस तरह से इसे इंसर्ट करेंगे, रैप करके निकालेंगे इस तरह से। टू लूप्स आ गए हमारे पास और इसे साइड में इस तरह से कर देंगे और ये टू लूप्स में से निकाल देंगे इस तरह से। तो ये सेंटर में आ जाएगी ये लटकन और फिर से चेन सिक्स और वन स्पेस को स्किप करते हुए नेक्स्ट स्पेस में इसे अटैच कर देंगे। तो सेम रिपीट करते जाएंगे और एक एक सेंटर में हम इस तरह से लटकन को अटैच करते जाएंगे।